नमस्ते जी, आओ कुंदन, कैसे हो, आपके बिजनस में डूबी हुई, तीन लाग की रकम लाया हो, ये देखिए, कौन से, अच्छा अच्छा वो, जी हाँ, वहरी गुड, वहरी गुड, कुंदन, मैं तो तुमारे एसानों से दपते ही जा रहा हूँ, पहले वो गुडाम में जले हुए माल की इंशुरेंस की रकम वसूल करवा दी, बाद में फैक्टरी में हर्ताल खतम करवा दी, और अब ये, ऐसा करो कुंदन, इसमें से अधा हिस्सा तुम रख लो, हिस्सा, मैं और आप से लो, ना सेड़ जी ना, लेकिन सेड़ जी, आप तो अच्छी तरह से जानते हैं कि, मैं और जया, अरे, कहो ना, इसमें शर्मानी की क्या बात है, कुंदन, मुझे मेरी अंधी लड़की के लिए तुम से अच्छे लड़का और कहां मिलेगा, शुक्रिया सेड़ जी, मगर, मगर, बेटा, जया बहुत जिद्धी लड़की है, वो अपने आपको अंधी नहीं समझते, किसी का सहारा नहीं लेना चाहती है, मगर, तुम खुद उससे बात कर लो तो, वाइ नौट? हलो जया, तुम्हारे साथ चलू, तुम्हारा जीवन साथी बनने का, कितना अर्मान है, तुम्हें हजारों बार कह मैंने, मेरी बाहों का सहारा लेने, चलो जया, जी नहीं, मैं खुछ चली जाओंगे, थैंकि, कितो ही जाओंगे, दुम्हें याओंगे, भेंकि, भेंगे, भेंगवे थागंगे, लुज रहाँ वार! कि युज रहाँ हुआाँ लुप लाँ लुज रहाँ हईएएएएएए ये कार के मालिक आके बंद करके चलते हैं, तुम्हारी इतनी बड़ी छड़ी भी नेजर नहीं आई रहे, अंदे कहीं के ये लो, थैंक यू, मैं तुम्हारी हिम्मत के दाद देता हूँ, तुम अपने आपको बे सहरा ना समझ रहे कमाले साब, इतना हुनिक बड़ी से अखेला छोड़ रहे हैं, चलिए भेहन जी, मैं छोड़ेता हूँ अब नहीं नहीं भै साब, जाने दो उसे अपना, कब तक ये दूसरों के सारे रास्ते पार करती रहेगी, इसे अपने विश्वास पे चलने दो कर दो कर दो यह क्या करें राजिश अब तुम्हें इस चड़ी के सहारी के भी जरुवत नहीं है आ आ आ आ आ आ आवास किस तरफ से आती है इसका तुम्हें अंदाजा हो गया लेकिन मैं सड़क कैसे पार करूँगी आ मैं तुम्हारे लिए फोल्डिंग छड़ी लेकर रहा है यह लो लेकिन इसे तुम सिर्फ उस वक्त इस्तमाल कर रहा है जिस वक्त तुम्हें सड़क पार करने हो ठीक है अब तो मुझे इसके भी ज़रूरत नहीं है तुम्हारे होते हैं यह सब चीजे मेरे लिए बेका है कर दो मुझे ज़रूरत नहीं है कर दो मुझे ज़रूरत नहीं है सब्सक्राइब रहे है चल अरूरत नहीं हाथ मेरी अम्हार है मढ़ेह ज़रूरत नहीं है गले से लगाएंगे हम जवानी है तुमारी बरे काम की बचा के लगा रखना मेरे नाम की जवानी है तुमारी बरे काम की बचा के लगा रखना मेरे नाम की हूँ हूँ मैं निम्र के वर्पों के ये सायूं आंकों में है नशाम मैं तो कि राम बचाना समाना है प्यार का सुनो दिल वालो कुशी मिले क्या है कि हम गले से दगाएंगे हम इजाज तो हो तो पिके जहरा जूनो अदाओ को तुमारी बोलो जूनो इजाज तो हो तो पिके जहरा जूनो अदाओ को तुमारी बोलो जूनो ओ ओ ओ ओ ओ शायद ऐसा माँ तब नहाज हज के जाने वो पाहा जल जला उड़ा नहां जमान नह गर रा सुनो दिल वालो पुशी मिने चाहे कि नम गहले से लगाएंगे हम जमान नरा जिवन सो कभी चाहों कभी रूफ है जिवन तो कभी चाहों कभी रूफ है हो हो मरा जब है हसके जिया जाए लालालालालाला जवाता है प्यारगा सुनो दिल वाला कुशे मिले जाहे कर दो गले से तका हैंगे हम हाँ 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 हेलो जया हेलो बाजार गईदी जी कमाल है बाजार में पैदल आती जाती हो क्या तुम्हारे डैडी ने तुम्हें कोई गाड़ी नहीं थी बहुत कुछ देने की कोशिश की लेकिन राजश ने इंकार कर दिया क्यों राजश सिर्फ मुझे चाहता है मेरे डैडी के धन दौलत गाड़ी और बंगले नहीं और कुछ पुछना बाकी रह गया है कि तुमने मेरे हमदर्दी का बुरा मान लिए हमदर्दी सिर्फ मजबूरों से की जाती है और मैं मजबूर नहीं वरना राजश मुझे कभी अकेले घुमने फेरने की इजाज़त नहीं देती अब चलो जया तो चलो जया मैं तुमें घर चोड़ देता हूं जी नहीं मेरा घर नजदी के आए चले जाना है लेकिन जया मैं थैंक्यू जाओ गाड़ी में तुम्हारों को इंतजार करें को के डार्लिंग कि डार्लिंग ये किसे देख रहे हो अपनी जिंदिगी की सबसे बड़ी और आखरी भूर करोडपती सेट गोविंद्राम की इकलोती और अंधी लड़की जिसने एक भिखारी को अपना पती बनाया और मुझे ठुकरा दिया और फिर भी तुम इसे अंधी कह रहे हो रीटा अब की बार किसी भी मोड पर ये मुझे मिली तो ये सोने की चिडिया संदगी भर मेरे हाथों में फड़ पड़ाती रहेगा ओ सिकंदर के बच्चे आपकी भावी आई क्या क्यों दिल नहीं लग रहा है बक्वास बंद कर ठीक है ठीक है ओक्के सिकंदर ओ सिकंदर अबे है या मर गया हूँ तो जिन्दा आपी ने तो बक्वास बंद करने को कहा था तो तो खोल दू क्या बक्वास करता रहता है जब शादी नहीं हुई थी तो हर वक्वास इकंदर सीकंदर की रट लगी रहती थी और जब से भावी आई है और जब से भावी आई है तब से सिकंदर को फलॉप पिच्चर की तरह डबे के अंदर बंद करके रखा है नहीं आई बाबी एई क्यों लड़ रहा है मैं लड़ने रहा हूं बाबी अंदर जाओ आपका इंजजार कर रहे हैं तू जा थैंक्यू बेरी मच्छ मैं नाश्टा करके आतो हूं झाल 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 अरे जया तुम का वाइं बहुत देर हो गए बताया क्यों नहीं देख रही थी क्या तुम कैसे परेशान होते हो अच्छा जी आपको हमें परेशान करने में मज़ा हाता है रोस दुबे चले जाते हो और रात को देश से आते हो और मैं दिन भरा के लिए रहती हूं मेरा खयाल नहीं रहता खयाल नहीं रहे तो दिन कैसे गुज़रे और सरकार हमारा दिन भी तो आप भी कि ख्यालों में गुज़रता है इसका मतलब है आप काम नहीं करतें काम तो मजबूरी में करना पड़ता है सरकार अगर मैं तोता होता तो मैं दिन रात तुम्हारे पास बैठता तुमसे बाते करता तुम्हें देखता और मैं अब आप चुपचाप से बैठके नाश्ता कीजिए हाँ जी अब नाश्ता ही करेंगे और कर भी क्या सकते हैं आई बाबा आई बाप रे क्या हुआ लेट लेट और क्या तुमने घड़ी पीछे कर रखी है जी नहीं जी हाँ साड़े नौ बजा रही है और मेरी घड़ी में पूरे दस बच्चु के हैं पूरे आधे घंटे का नुक्सान हो गया तुम तो हमेशा हवा के गोडे पे सवा रहते हो अरे हवा के घोडे पे ना रहा हूँ तो काम कैसे करूँ जानती हूँ आज कुल कॉम्पटीशन का जमाना है कॉम्पटीशन का अच्छा स्वीठाट मैंने प्रिंट्स निकालकर लटका दिये हैं जब यह सूट जाएं तो इन्हें प्रेशर मशीन में डाल देना हां अच्छा और कुछ और और नई आज शाम को जल्दी आओगे क्यों ओफ फो फिर क्यों मैं तुम्हारी स्क्यों से तंग आ गई हूँ क्यों शाम को ममी डैडी आ रहे है इसलिए मैं तो भूली गया था अच्छा मैं जल्दी से जाता हूँ और जल्दी से आ जाओँगा वाजिश किदर देख रहे हो तुम्हारी तरफ ओके बाइए वाव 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 रोशगुल्ला जले भी जंगली जले भी सिकंदर जी तु पागल तो नहीं हो गया अरे भावी हुआ तोने लेकिन होने वाला था अच्छा हुआ तुमने मुझे रोक लिया शुक्रिया लेकिन भावी क्या चीज है कहां तुम्हारे हाथ में भावी कयामत है कयामत मेरे हाथ में ते फोटो है अरे भावी इसी की तो मैं बात कर रहा हूं क्या धमा का है क्या हो वो मैंने कहां देखी पहलिया मत बुझाओ सुन्दर है एकदम सच हाँ और बताओं क्या लगता है यह जंगली जली भी राजेश भया के बहुत करीब आ गई है या फिर राजेश भया इसके बहुत करीब चले गए है सिकंदर बहुत बोलने लग्या है भाग यहां से सॉरी भाबी क्यों रे बबलू तुझे भी पता चलगा कि आज मम्मी डाड़ी आ रहे है तभी इतना खुश हो रहा है बोल क्या खातिर करेगा उनकी ओफो तानिया तुझे तो कभी अकल नहीं आएगी मालो मैंना मैंने अभी सोफे का कवर बदला है चलो उत्रों चलों हलो राजेश हलो स्वीठाड मिला नहीं मिला एक और तुम तो शर्मा गई क्या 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 ममी डेडी आ गया यह यह एट्स वंडर्फुल इस न्यूज फॉर सलिब्रेशन अच्छा तुम एक काम करो हाँ बाबा मैं बस में नहीं टेक्सी लेकर आ जाता हूं हां मेरे आ क्या बाते हो रही थी माँ बेटी में कुछ नहीं समझा रही थी मगार नहीं मानेगी भी कैसे आखिर बेटी जो मेरी है मेरे तारिफ बहुत है यह शुरू कि अरे राजेश को तो आने दिया होता आते ही होंगी राजेश आप खाये ने तो पकोड़े ठंड़े हो जाएं घंटी में बस दो मिनिट में आया शोर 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 जॉर चुर बेटे जी डैडी एक बात कहूं जी कहिए डैडी देखो बेटे इतने बड़े बंगले में हम दोनों रहते रहते घवरा गए हैं क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तुम दोनों वहीं आ जाओ हम दोनों हाँ हाँ बेटे ये मेरी खुआईश है कि हम सब साथ रहें तुम्हें कोई तकलिव नहीं होगी राजिश वो तो ठीक है डड़ी लेकिन मैं माफी चाहता हूँ लेकिन बेटे तुम्हें इतराज के है नहीं मम्मे इतराज कोई नहीं लेकिन मेरा एक उसूल है घर अच्छा हो या बुरा छोटा हो या बड़ा अपना होना चाहिए लेकिन वो भी तो अपना ही है राजिश बेटा अपने से मेरा मतलब अपनी कमाई का डैडी वो तो सब ठीक है राजेश मगर मैंने जो कुछ कमाया है वो किसके काम आएगा बेटे तुम दोनों के अलावा तो हमारा कोई है ही नहीं लेकिन डैडी ये जया के हक में ठीक नहीं होगा क्यों? इसलिए के यहां ये अपना काम खुद करती है वहाँ हर काम के लिए नौकर चाकर होंगे ये बेकार होके बैट जाएगी और इसका वक्त नहीं कटेगा मगर इसे तकलीफ भी तो कितनी उठानी पड़ती है राजेश इसी तकलीफ में तो इसकी राहत है खुशी है और सच पूचिये तो डड़ी मुझे जादा बड़े घर पसंद नहीं है तुम बाते ही करोगे या कुछ खाने भी दोगे अरे हाँ अरे नहीं बेटा हमने बड़ी अच्छी तरह से खाया है बड़ी मजदार पकुड़े बनाए हैं तुमने दिल रखने के लिए तो नहीं कह रहे है नहीं बिल्कुल नहीं राजुश से पूचला हाँ ड़ी बहुत अच्छे बनाए हैं लेकिन नमक ज़रा कम है बहुत तुम बाद में खा ले ना मेरे लएक कोई सेवा बहुत देर से बेकार खड़ा हूँ तू क्यों पके हम की तरह टपक पड़ा बीच में आज आप लोगों का मूड अच्छा है न इसले एक रिक्वेस्ट करना चाता हूँ आज धर्मेंदर की पिच्चर का प्रीमियर है फिर ये कैमरा क्यों लिया तूने बताता हूँ भाईया बताता हूँ यही तो एक रास्ता है वहाँ पर पहुचने का फिलम वाले मुझे प्रेस फोटोग्राफर समझ कर हाथ तो हाथ अंदर ले लेंगे मगर मैं आपके हाथ में अपना कैमरा देकर इसका सत्यानाश नहीं करना चाता अरे इसका सत्यानाश तो तब होगा जब इसका इस्तमाल किया जाएगा मतलब साफ है यह तो सब मेरी एक्टिंग का कमाल होगा यह देख लो यह मैंने फिलम लोड की कर ली अब यह मैंने फोटो खीचा खीच लिया ना थैंक यू थैंक यू पर्सो में फोटो भेज़रा आप लोगों की हाँ फोटो तो पर्सो मिलेंगी लेकिन कैमरा अभी चलो तो मिस्टर जीरो अब आप जा सकते हैं देखा मेरी बेज़़ती कर दी ना कोई बात नहीं सिकंदर अगली वार हम तिरे लिए फर्स्ट क्लास नया कैमरा लाएंगे अच्छा बिटे चलते हैं फेर ये ना डाड़ी नहीं बिटे बहुत देर होगे अच्छा राजेश जी डाड़ी अरे बढ़ी तुम लोग का वा होगे हमारे गर जब इन्हें फिरसत मिलेगी अभी आया जाए नमस्टे चल चल हुँगगगगगगगगगगखगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग अरे क्या हुआ अब तक तो ठीक थे स्वीटाट ठीक कहा था सिर्फ बन रहा था क्या इरादा है बताना पड़ेगा अरे वक्त तो देखा करो स्वीटाट मेरा बस चले ना तो इस वक्त को हमेशा के लिए रोक दूँ अभी आप अपने आपको रोकिये मुझे बहुत काम करना कुछ मदद करो जी नहीं ठीक है जैसी आपकी मर्जी चलो मिस्स तानिया कमान कम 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 मिस्स तानिया अब तो मेरी हालत पर रहम करो यार दिन को तो आप परिशन गरते ही यार। अब रात को भी बैट पर आके बैट गए हैं किसी को पता है मुझे सुभह के प्लेन से दिल्ली जाना है अब मेरा सोने का वक्त हो गया अब चलो यहां से भागो आउट चलो आउट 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 अब बध्ती बुझादू यह बध्ती बुझा दूँ हाँ अंधेरा हो या उजाला मेरे लिए तो कोई फर्क नहीं बस बाते छोड़िये किताब बंद कीजिये और मेरे पास अधियो बड़े मतलबी हो मैं मतलबी हूं तुम मतलबी नहीं हूं पढ़ने से जी नहीं भरा क्या है तुम्हारे दिल की किताब पढ़ रही है क्यों भरोसा नहीं मुझ पर भरोसा तो अपने आपसे भी ज्यादा है लेकिन कभी कभी अपनी कंजोरी का ऐसास हो एक बात पूछो जरूर पूछो बुरा तो नहीं मानोगे बिल्कुल नहीं वो लड़की कौन है लड़की कौन सी लड़की सुबह जिसके फोटोग्रास प्रेंट किये थे तुम्हें जिसके आँखें हिरनी जैसी हैं वो इसमें हसने की क्या बात है तुम्हारे पागलपन पर हसू नहीं तो और क्या करूँ स्वीठार्ट वो लड़की एक मॉडल थी रीटा देड़ दू साल पहले उसके कुछ फोटेग्राफ्स खीचे थे कल एक्जिबिक्शन पर जा रहा हूँ न इसलिए उसके प्रिंट्स निकाल गा रहा है अब तक तो सुना था आज यकीन भी हो गया औरते बहुत छोटे दिल की होते हैं भला बताओ जिस लड़की के बारे में मुझे ये मालूम ही नहीं है वो कहा है उसे आप मेरे पास ढून रहेंगे पी पी ती ती हो मैने पीरी है वरी नहीं है लेले भूबों में लेले बाहूं के धेरे में महके महके अंधेरे में ला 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 मैं तरा भी हूँ ती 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 मैंने पीरी है ना जरी ने शीर क्यूं दरता है दिवाने मस्ती में बेमोने तक्रा भी दे ये मौसम दे पीने का मरने का जीने का चलता भी रे मेरी चर्पी जावने को जालिम होने से जो भी हो ला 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 ले शड़ा भी हो ती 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 मैंने पीरी है ना जरी ने शीरी है इतना नतर सारे फोटों के अंदारे आपको गुझा है कितना निशा मुझको जाने वखा सुझको क्या है पता प्यासी प्यासी अधार मेरी समझा मरती है क्या मेरी ला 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 ल कि नौनसेंस तुम्हें किस ने कहा था कि विदेशी कस्टमरों के साथ अपने दूसरे धंदों की बात करें हमें उनसे सिर्फ उसी काम की बात करनी चाहिए जिसके कंप्लीट होने पर वह हमें 20 लाग रुपे देंगे सब लोग प्लैन एक बार फिर से सुन लो यह नकली है नकली ओ तो बिलकुल इसी जैसा दूसरा असली नेकलिस उडाने कल हमें दिल्ली जाना जाने मन यहां क्या कर रहे हैं जाओ बैटरूम में जाके मेरा वेट करूं बैटरूम को कहीं है वेटिंग रूम ना बना देना है माइडियर तुम्हारे कपड़े बदलने से पहले मैं वहां पहुंचाऊँगा तुम इस ओपरेशन के इंचार्ज हो यह बैग लेकर दिल्ली जाओगे अफकोर्स पोलिस वालों की नजरों से बचके प्रिंच शार्मिंग मुझे देखना है तुम अपनी स्मार्टनेस का जाल होटल की सर्विस गहल पर कैसे फेकते हैं बाकी के इंस्ट्रक्शन्स आपको दिल्ली में मिलते रहेंगे नेकलेस उडाने का प्लैन मैंने बहुत सोच समझ कर बनाया है काम्याबी मुझे साफ दिखाई देती है एनी सजेशन्स काम्याबी मुझे साफ देती है काम्याबी मुझे साफ देती है काम्याबी मुझे साफ काम्याबी मुझे साफ देती है युर मुझे साफ डार्लिंग ये खड़की में से किसे देख रही हूं आने वाले खड़की से नहीं दर्वाजे से आते हैं डार्लिंग ये नकली में किसके गले में पड़ेगा ये तुमें गलदिली में मालम हो जाएगा खड़की में किसे आते हूं यह तो तुम्हारी एक हादास से फ्लैट हो गया लेकिन दूसरा मूचो वाला पहुत ही खूसट है एक एक चीज की तलाश लेगा अगर कोई खत्रा महसूस करो तो पर्स को यू कर लेना और और पर्स को खोल कर नेकलेस जमीन पर फेक देना जमीन पर हूँ बेगम तुम्हारी नजरे हमेशा आस्मान पर रहते हैं कभी जमीन पर भी देखागा क्या बात है डार्लिंग लगता है नेकलेस मेरे पर्स मही है अहाँ मेरी जेब में है एक ही बात है चलो बेगम चलो बेगम साहिबा मैं तो जा रहा हूँ मगर मेरी गैर हाजरी में अपने आपको सभाल करें अपने आपको मेरा मतलब है नेकलेस को क्योंकि आखरी में नेकलेस सिर्फ तुम्हारे पास होगा और तब तुम बिलकुल अकेली होगी बिलकुल अकेले हाँ तुम फिकर मत करो डाली मैं सब संभाल देंगी लेकिन क्या तुम सच मुच इस प्लेन से बंबई वापस जा रहे हो मेरा दिल्ली में रहना ठीक नहीं है पुलिस को शक है मुझकर अगर मुझे पहचान लिया गया तो तुम सब पहचान लिये जाओग मैंने सब इंतिजाम करवा ले है प्रिंस और प्रिंसस उसी होटल में आ रहे हैं प्रिंसस का मेकलेस कब और कैसे चुराना है यह तमेह पॉल बतारे हो हां आप साब प्रिंसस होटल पहच रहे हैं कोड बेङमसाहिबा खुदाफ़ अफिस वेलकुम तर वोचल यहीनिस थैंक यू वेलकुम तू सिर थैंक यू वेलकुम थैंक यू प्लीस कम वेल मुचल आई बढुरी मुचल ना बर्कुम जा थैंक वेलकुम वेल सिरुड्ये है कि वेल्हाईब pra zost MON वेल्हाईब कर दो कर दो कर दो कर दो रिट्या रुख जाओ इधर उज़र मत देखो तुमारा पीछा हो रहा है मुझे मालूम है उनका प्लैन क्या है आज ये डाग को नेकले सुडाना है लेकिन कब और कैसे ये नहीं मालूम कल सुभे की सिंगापूर की दो टिक्टे मिल सकती है टिकट तुम्हे एरपोर्ट पे मिल जाएंगे लेकिन क्या टिकट के साथ हम दोनों सिंगापूर जा सकेंगे कल दुपर का खाना हम सिंगापूर में खाएंगे सत्यम शिवं सुन्दरंड़ मुझे हजार रुपे का चैन चाहिए मिलने को सकता क्यों नहीं मैं अभी लाके देती हूं और नो नो आप आराम से लाने का मांगता वैसे इस वक्त मैं बहुत बूर हो रहा हूं आप साथ देंगा जी नहीं थेंक यू इस वक्त मैं ड्यूटी पे हूं और ड्यूटी का बाद सोचूंगे हाई अरे रिटा तुम चलो तुमने अपने पूरानी मॉडल को पैचान तो लिया क्यासी हो बिल्कुल वैसे जैसे तुमने मुझे छोड़ा था अरे रिटा तुम आज तुम बहुत अच्छे लग रहे हो रिटा मेरी शादी हो चुकी है शादी तुम्हारी हुई है मेरी तो नहीं ओफो अच्छा ज़रा मैं कपड़े तो पहन लूँ एक साथ पहन लेंगे हुआ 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 है हुआ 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 है शाथ यकीन पर लो एक साथ नहीं हुआ है शाथ यकीन पर लो मैं के हैं चाल दिन से लुगत जवाब बतन में के मैं के हैं चाल दिन से लुगत जवाब बतन दिन सरकारों कली कूँ मैं घुसन के चमन की जिसका अभी चमन में से लिचा नहीं हुआ है साहब यकीन पर लो मैं साहब नहीं हुआ है साहब यकीन पर लो पर यकीन पर लो मुझे को किसी अदासे, पहचान कर तो देखो मुझे को किसी अदासे, पहचान कर तो देखो तुम सोचते हो जैसा, वैसा नहीं हुआ है साहब यकीन कर लो, ऐसा नहीं हुआ है साहब यकीन कर दो आचरे को रखारा, नचनी ये भूले पाले वस्दे भरे यादाए, आथों के शास लाले साहब यकीन कर लो, ऐसा नहीं हुआ है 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 झाल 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 क्या करोई वाद डालिग आज को बर्दा आगया अच्छ बहुत खुब्सूरत लगरे तो आज डालिग कमान आज पड़े चुरारती हो तुम आफी का था तो मानदा था हुजूर् मैं तो तुम्हें चिड़ा रही था अच्छा अच्छा तुम्हें सब हमको चिड़ा रही थी रोमेंस डालिग रोमेंस तुम समझ गई ना इतने भी क्या जल्दी अरे तुम जल्दी की बात कर रही हो हमारा बस चलता तो उस मजरे वाली का गाना छोड़कर चले आते हैं कुछ का हो ना अच्छा मजरे वाली का गाना सुनकर तो जाना था ना उसी के पास यह जन्नत चोड़कर कभी नहीं पहले बत्ती बजाते हैं तुम्हारा शर्माना बहुत अच्छा लग रहा है बत्ती बजाती तो कुछ नजर नहीं आएगा नए वैसे तो रात है कुल कर दो इंचे रागों को खुशी के रात में क्या काम जलने बारों का है मार डाला मार डाला ओ यस अरे ओ नो यह क्या मजाक है आज तो ऐसा ही होगा आच है कोरा कोरा नतनी है भूली भाली बस तु मेरे पहले में बैटकर मीठी मीठी बाते करो चूटी मत काटो मुझे नहीं अच्छा लगता आओ ना पहले नेकलेस तो उतार ने दो नेकलेस दो ना डार्लिंग कमान कमान डार्लिंग समझा करो डार्लिंग नेकलेस को छोड़ो ना जो तु शर्मात अपका सब्सक्राइब नेकलेस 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 येकलेस मुआ हुआ कर सबस्क्राइब आर सुनकी टेवा जाए हुआ। हेलो, गुड मॉनिंग, गुड मॉनिंग, गुड मॉनिंग मादम, आप अपना पर्स खूल के रखिया मादम, आप अप लेट हो रही है, जल्दी जाहिए झाल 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 हाई हैंसल हाई रीटा कमाल है कल रात अधूरा गाना सुनकर ही चले गए अच्छा नहीं लगा क्या गाना ओ हाँ गाना गाना तो बहुत अच्छा था लेकिन मुझे ज़रा जल्दी थी तुम यह भागती हुए कहां से आ रही हूँ सोचा था बहुत लंबे उड़ने का था बगर बैड लग तुम यहां क्या कर रहे हो फ्लाइट में कुछ टाइम था इसलिए सोचा कैमरा लोड कर लो कैमेरा है क्या सोच रहे हो कुछ नहीं तुम्हें और इस कैमरे को देखकर मुझे अपने पुरानी फोटिग्राफिक के हाँ हाँ शूर लेकिन जरा संभाल के यूज करना हाँ हाँ संभाल के इस्तेमाल करूंगी तुम्हारे लिए क्या आर्डर करूँ कॉफी मैं एक मिन्ट में यहां होके एक कॉफी देना कि इसमें आर्डर करूंगी तुम्हारे कॉफी थचफी मैं जब सवाप्पने अलगी तुम्हारी कॉफी थंदे उब यहां है कहां चले कही थी तुम्हारे कॉफी थंदे होगी प्लाइट प्लाइट अनॉंस हो चुकी है चलो चलो कम आन प्लाइट प्लाइट बिल्कुल टाइम पर गई अरे मैंने फोन रखा और घर पोँचा ओके मिला बाय सुटार राजिश राजिश तुम इस वक्त अतना कैमेरा आपने पास रखला मैं दो दीन के बाद एकर लेकी जोगी प्लाइट को तो हमारे डालेंगे अपनी जान को भी खत्राएट चलो जल्दी चलो भाग किलो यहां से कंदल तुम मेरी बाप को सुरो कंदल सच सच बता वो नेकलिस कहां है परना मैं सच कह रही हूं तुम्हारे कहने के मुताबिक मैं नेकलिस दिली छोड़ाई हूं जूट यह जूट है तुम अतनी पेवकूफ नहीं हूं मेरी बरसों की महनत तुने पलों में ही परपात करती। तुम इसकर एक बात क्यों नहीं करती दार्ली। दार्ली? तुमने मेरा प्यार देखा है मेरा गुस्सा नहीं बॉस यह लड़की जूट बोल रही है नेकलेस कहीं नहीं जाएगा देखा अपनी मालिक को कितने लापरवा है फोन आए कितनी देर हो गए लेकिन अब तक नहीं पहुंचे तुम दोनों समझा नहीं सकते उन्हें मुझे आके लिए छोड़कर चले जाते हैं आने दो खुब लड़ूंगी हाई स्विठाट अरे भई हम आ गए हैं क्या बात है आज हमारा कोई स्वागत ही नहीं कर रहा कोई जवाब नहीं इसका मतलब है कि केस सीरियस है इसलिए मिस्टर राजिश कान दबा कर अपना स्वागत खुदी कर लो वरना खहरियत नहीं है क्यों जया है हाँ हाँ नहीं है फरी शांती शांती धिरज घर आये मैमान को पहले आराम से बिठाया जाता है फिर उससे बाते की जाती है मैं मजाग नहीं कर रहे हाँ हाँ वो तो नजर आ ही रहा है तभी तो ये भी नहीं पूछा दिल्ली से आये हो क्या लाए हो और क्या क्या देखा वाह क्या नेकलस था आखे चौंधिया गई स्वीठाट असली हीरो का था कीमत कम से कम 20-25 लाग की तो होगी जरूर लाओ तु मुझे पहले एक घर चाहिए है घर क्यों ये घर में है क्या मैंने कब कहा लेकिन रहने के काविल नहीं ना यहां कोई आबादी है ना पासपरोस अच्छे बुरे समय का कोई साथी भी नहीं सबसे अलग मुझे इस विराने में बहुत डर लगता है तुम्हें डर लगता है ऐसा होना तो नहीं चाहिए क्यों मैं इंसान नहीं हूं क्या आखिर तुम चाहते क्या हो राजिश मुझे बहादुरी का एबॉर्ट दिलवाओगे क्या एक्जेक्टली सच कहता हूं जया वो दिन मेरे लिए बहुत जादा खुशिका होगा लेकिन अब मैं इस घर में नही तुम डैड़ी से पैसे लेकर कोई दूस्तरे घर का इंतिजाम क्यों नहीं कर लेते एक बात हमेशा सुन लो जया आइंदा तुम कभी मुझे अपने डैड़ी से भीक मांगने का मश्वरा नहीं दोगी समझी आइं सॉरी राजिश अरे अरे पगली तुम तो रोने लगी आँ सॉरी देखो भई तुमारी आँखो में आशों अच्छे नहीं लगते हसदो हसदो ना हसदो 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 यह हुई ना बात अगर तुम कुछ दिन और इल्तिजार करती तो मैं तुम्हें सर्प्राइज देता है अब बतान पड़ेगा मैंने फ्लैट बुक कर लिया है कब कहां बंदरा में बस साथवे इंस्टॉल्मेंट बाकी है वो दी कब जा मिला इंस्टॉल्मेंट का भी इंतिजाम हो गया है समझो कहां से अरे बहुत बड़ा काम मिल रहा है बहुत पैसे मिलेंगे अभी जाओंगा और रात को अखरी ट्रेंज से वापिस आजाओंगा अब फिर जाओंगे तो सिर्फ आज जाओंगा इसके बाद कभी नहीं तो में आज इजाज़त देतो प्रॉमिस प्रॉमिस अच्छा चलो अब जल्दी से मेरा बैक तयार कर दो उसमें एक छे रोल कलर के रख देना और दस रोल प् आज रात के प्लेन के टिकेट्स कल सुमें की फ्लाइट से आप अपने देश वापस जा सकेंगे ओके ठीक है ठीक है हम तो जाएने का जल्दी होता बोलता तो हम रहता देखो जल्दी आ जाना अच्छा बाबा आखरी ट्रेन से डेफिनेटली आ जाओंगा ये ने ये ने वो दूसरा वाला देना इस कैमरे क आज मुझे जरूरत नहीं और हाँ स्वीठार वो साथ में फ्लेश गन भी दे देना आज रात को आफ फ्री हैं क्यों एक फंक्शन है फोटो खिचवाने हैं आज तो मैं बाहर जा रहा हूं किस वाफ अब बस अभी और वापसी रात को देर से आंगा और कल कल का देखना पड़ेगा एक मिनिट ठहरिए देखा जिठार ये दूसरा ओडर है मेरे लिए कल तक रूपने को तयार है लेकिन मैं माना दर्जू बिर्जू कहा है बिर्जू बिर्जू बाउस ने तुम्हें याद किया अब मैं चलो दरोगी तो नहीं ओके राजिश सुनो जया कैमरे के पास एसेट की बॉटल पढ़िए वहां से हटा दे ना तानिया कहीं इदर उदर गिरा न दे आखों में पढ़ गया तो कुछ देर के लिए अंधा कर देगा हाँ बाबा मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी हो सके तो जल्दी आजाना ओके बाई कर दो कहो पोस्टमैन क्या खबर लाये हो वहां कि सब खबर लाया हो लड़की अकेली है और अंधी है अंधी है तो फिर भेज बदलने की क्या जरूर्थ थी इसलिए कि तुम अकल के अंधी हो तो मुझे ज्यादा वक्त बाहर रेना किसी के नजर में आ तो पहिछा ना जाओंगा और तुम ज्यान से सुन दो अंधर जाके उस अंधी को इस तरह डराओ कि वो सोचने समझने के काबिल न रहे और मजबूर होकर अपना निकलिस हमारे हवाले कर दे और देखो अगर मेरी जरुरत मैसुस करो तो दिया सलाई जला के मुझे इशारा कर दो समझे फोटोग्राफर तो गया अब मैं जाओं गजे इस वक जाकर जेल में जाने का इरद है क्या गुर्दू ये पूरा इलाका सुरज जुक्ते ही विरान हो जाएगा और तब मैं तुम्हारा कला भी गुर्दू तो तुमारी चीक और पुकार कोई नहीं सुनेगा बहुत जुर से किलए देवाद्य सुम्हारा तुम ने जरा भी बेवकुफWestी की तो तुमारी जान की खरने जान हा जान रिटा की जान तो न लोगों ने ले ही लिये कुन करना उनकी लिए मामुली खेल है लेकिन हमें तो नेकलिस चाहिए नेकलिस मिलते ही हम उनके हाथों से दूर भाग जाएंगे अज कहा जाओगी बच्टे जिस भी आखा सुन सुन मतलब ुट मुझ अजयो टौौ। ड़जयो झाओगी फसकता अाओगी नेकलिस भी अजयो बढ़ँ हो आजयो नेकल मुझ युझ अऐँ ुझ Dj Stress यहार जाओ कर लूदोंस्ट म देवगमस्ट चाहा हुआ लुब जहा हो आद़ियू जहार पाहँ दो खETज कि पॉड़ो और कंप कि पॉड़ो और अ कि पॉड़ो है लग लगा है हॉ की पॉड़ो और बदाते है धॉड़ा! लगता है भाबी तुम मुझे चने के जाड़ पे चड़ा रही हो आखिर इस तारीफ का मतलब क्या है कोई खासका में मुझे मुझे क्या काम होगा नहीं है तो बहुत-बहुत ठेंक्यू यानि वेरी वेरी शुकरीया मैं चला प्रीम्यर पहें सिकंदर हाँ उनके आने तक रुप जाएगा तो तेरा क्या बिगड़ जाएगा अरे बाबी जली-जली-जली क्या भाजी बावी नहीं भाजी जली बढ़ाया मुझे सिखाने बावच्ची अरे भाबी में तो देख रहा था ड़ाज में हम जिखाने जा थाब6 रे ऑलाज हम करहाने शाका था था यड्यूब गाजर्गे तक नियू है ने से पीडिशा क्ति तेकार पॉर्शची ना था दू अम्ही इन पमें पॉर्शची औे धर भाब थी इसे दो आइस वे पीजर पॉर्श brilliant मैं देख रहा था कि तुम बादूर हो या नहीं लेकिन भाबी तुम बहुत बादूर हो बहुत बादूर हो सिकंदर लाउंडरी से कपड़े भी तो लाने है कल बंध होगी तो भाबी मैं परसो ले आऊंगा अभी क्यों नहीं बाबी अभी टाइम मिला तो देखुंगा मैं गर वाँ डार्क रूम में क्या कर रहा है कुछ नहीं भाबी कुछ भी तो नहीं कर रहा हु मैं देख कैमरे को हाथ मत लगाना तौबा करो बाबी मैं क्यों हाथ लगाँंगा मुझे कौन सा फोटोग्राफर बनना है मुझे तो हीरो बनना हीरो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी कैमेरे की ज़रूरत ये पड़ी है कि तू प्रीमियर जारा तो फिर मेरबनी कर ही दो भाबी नई जापना सिकंदर आजम की सवारी जा रही है I GLL सकंदर कि ये पाब्ना आंप्ना को राबना कि ये पूए ठाबे वर दूपक थेता लाबे मेरा कि चे भाबें कि वआव कि अ उडें कि अ ऍग्वेक आश्ट शो क्सवार्शस हुआ टानिया हेलो फाय ब्रिगेट यह सद्रूस सन्य बिल्जी मिंट रोड फोर्ट मार्केट देखे मैं अंधियों में देख नहीं सकती और हमारे यहां आग लगे हुई है मदद के लिए खोड़ नहीं आप जल्दी आये प्लीज ठेरी ठेरी शायद कोई आया है मदद मिल सकती है मैं अभी बताती हूं कौन है कौन है कौन है देखिए यहां आग लगी हुई है मैं अंधियों मिज़े कुछ दिखाई नहीं देखाया और प्लीज मेरी मदद केजिये और इसमारे भार्य नहीं कि मैं आगे हूँ ना अरे मैं देख लेता हूं कहां अग लगी है नहीं कोने नहीं को निया है अरी तो अच्छी खासी अग लगी हुए था मर्ना पता नहीं क्या हो जाता पेखी अपने आपको बचाईएगा आप मेरी चिंदा मत कीजिए लीजिए यह आग बुझा दी अरे किसी का टेलीफोन आया है क्या हां हां मैंने फायर ब्रिगेट को फोन किया था हलो फायर ब्रिगेट वो देखिए अब आपकी जरूरत नहीं थोड़ी सी आग थी वो मैंने मुझादी थैंक्यू और सॉरी फॉर्ट ट्रबल यह आरन स्विच आफ करना आप भूल गई थी क्या अब नहीं राजेश भूल गए होंगे अरे देखिए घबरात में मैं यह पूछना ही भूल गई कि आप कौन है आपको शुक्रिया तक अदा नहीं किया शुक्रिया थैं नहीं बताया होगा हां कभी नहीं बताया क्या नाम है आपका जी रवी तो क्या उसने यह भी नहीं बताया कि मैं आज घर पे आने वाला हूं नहीं तो यह उसकी पुरानी आदात है भावी हमेशा ऐसा ही करता है ऐसा करती तो नहीं शाट भूल गई होंगे आपको क्या मैं उसे बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ भावी जी मगर आप इधर उधर क्यों गुम रहे हैं क्या देख रहे हैं प्लीज बैठिये ना पहले अच्छी तरह आपका घर तो देख लू ऐसे तो कोई खास चीज नहीं है घर में है, है कैसे नहीं बहुत ही खास चीज है भावी क्या आपका सलीका कितनी खूब सूरती से आपने घर को सजाया हुआ है भावी हैरत हो रही है क्यों जूटी तारिफ कर रहे हैं मेरी आप जूट? अरे जूट तो मैं कभी बोलता ही नहीं भावी जो देखा वो बता दिया अच्छा बैज जाईए मैं आपके लिए चाय दनाती है नहीं नहीं बिल्कुल नहीं भावी अगर चाय वाई की बात करोगी न तो मैं चला जाऊँगा मैं आपको तकलीप देने के लिए नहीं आया आप हमारे घर में पहली बार आए है तो क्या हुआ? अब तो मैंने घर देखी लिया है आता ही रहूँगा फिर पिलूँगा भावी आपको हमारी दोस्ती का अंदाजा नहीं पैदा होने से लेकर जवान होने तक हमने हर काम साथ में किया है जी? जी, हम दोनों का जन्द में एक साथ हुआ मेरा मतलब है एक दिन, एक तारीक, एक वक्त खाया एक साथ खेले एक साथ और स्कूल एक साथ गए भावी, हमारी कॉलिज की तो शान ही लग थी क्या जमाना था अपना भावी हम दोनों किरकेट टीम में भी एक साथ थे राजियश बैट्समन था और मैं बोलर वो सैंचुरी मारने में उस्तार और मैं गुगली फैकने में गुगली गुगली और ये फोटो है न भावी फोटो इसमें जो दूसरे निमबर पर खड़ा है न वो मैं ही हूँ अब तो सपना सा लगता है किस तरह कॉलेज उसे कंधों पर उठाया करता था और लड़किया और लड़किया तो दिवानी थी राजेश की हाँ मुझे तो उसके सामने लिफ्ट ही नहीं देती थी पता नहीं क्यों लड़कियों की आदत है बैट्समैन पर मरती है और बोलर से डर्ती है वो तो नहीं मर्दते थे कसी पर क्यों नहीं क्यों नहीं कनहया गोप्यों में रहे और बंसी ना बजये तैब वह वह उसके बारे में ऐसा नहीं सोचना चाहिए दो क्वह चाने का जमान फाथISE एसा हो ही जाता है कॉंसे जाते तो को अपना वाडिया Напढूं को अपने को तो क्वाडिया अपने कॉलेज का नाम भी नहीं रही हो भाभी हालात ने तो क्वालेज तो क्या अपना नाम पता तक भोला दिया है और जोड़े हुए भी बहुत दिन हो गए और भावी यह सोचा भी नहीं था कि अचानक आप इस कॉलेज का नाम पूछ लेंगी बादब बाम उलाइजा होशियार आगे सरकार जापना सिकंदर आजम की सवारी आचुकी है अच्छा भावी मैं मैं चलता हूँ क्यों बैठे ना नहीं भावी जरा मुझको बाहर काम है बाद में मैं आ जाओंगा सिकंदर हर वक्त मजाक अच्छा नहीं लगता मजाक कहां कर रहा हूँ भावी वो महाशे तो ऐसे गायब हुए जैसे घटे के सर से सिंग तु अपनी एक दिन तारिफ करूं करता है अपनी मैं तो उन महाशे की तारिफ कर रहा था कौन सा चुचु का मुरब्बा है पहली बार चका है बोलने से पहले सोच लिया कर लिये महाराज वो आपके राजिश भाया के दोस्त दोस्त फिर तो हैं सॉरी लेकिन आप भी क्या कामाल करती हो बहुत परिशान करती हो मुझे क्या हुआ कपड़े लेने के लिए मुझे भेज दिया लेकिन पैसे दिये ओफो तू मांग लिटा चजा वहार रखे लेले वा भाबी बहुत बढ़िया यानि यह भी काम मही करो कर लेता हूं मेरा क्या जाता हूं भाबी इसमें एक पाच की एक दो की और एक दस की कहो तो पाच की लेलू हां लेले वेरी गुड शेतार भाबी करेक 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 ओ दस रुपया लिया प्रीमेर भाबी थेंक यू खुल जा ओ सिकंदर ओ सिकंदर देख तो ज़रा दर्वाजा शायर ठीक से बन नहीं हुआ ज़रा गया ओफ वो प्रीमियर के दुन में तो इसे कुछ यादी नहीं रहता कितने बार समझाया है नहीं चोड़ूंगा बिवकुल नहीं चोड़ूँगा कहा है वो तहां है कौन है क्या चाहते हैं लगद में किया यह जवाब तुम दो बोलो कान है वह घर में रहेगा त से बिल्ला जरूरी है बहुत जरूरी है कहां है वो रात को देर से घर आएंगे क्या मलूम सला हैगा कि नहीं आप तमीज से बात नहीं कर सकते तो चल जाएए यहां से तमीज तो अपने पती को सिखाओ पहले समझी मैं अपने पती के खिलाफ एक शब भी नहीं सुनना चाहते सुनलो सुनलो की तो कान फढ़ जाएंगे ऐसे करतुत है तुम्हारे पती की चुप करो नहीं बरदाश हुआ न होगा भी कैसे तुम तो अंदी हो तुम्हें क्या बता वो बदमाश है आवारा है लुच्चा है लफंगा है पक्वास बन कर और चले जाओ रहा है इसे गेट मेरे बेटे की वाइफ रीटा यानि मेरी डॉटर इनलाओ के साथ प्यार का नाटक रचा नाटक मालूम है यह जूट है बक्वास है तुम अगर शराफास से नहीं जाओगे तो मैं पुलिस को बुलाओंगी बुलाओ ना मेली तकलिप कम हो जाएगी मैं पुलिस टेशन जा को ना यह तो लव लेटर है लव लेटर मेरे डॉटर इनलाओ को लिखा है सुनाओं पढ़के शरम से डूप मरोगी इतना गंदा है सब कुछ लिखा है कब मिले कहां मिले कैसे मिले कमी ना पे शरम मैं तो जरूर उसे जेल भी जुआँगा तुम क्या किया है मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कैसे समझने आएग है कैसे पता होगा तुम तो अंदी हो ना हाहा मैं अंदी हूँ तुम तो नहीं हूँ तुम ने क्यों नहीं देखा अपनी डॉटर पचन मस्त्री का पाव जो निकला एक बार सदा के लिए निकल गया धिका मॉडल थी राजिस उसके फोटो खिष्ठा था नंगे फोटो अब तुम खुछ समझ लो जब एक जवान डड़की मर्द के सामने कपड़े उतारेगी तो क्या होगा वही होगा मेरी तो किस्मत खुड़ गई थी मेरे बेटे पे तो जादू किया था उसने बागल हो गया था मेरी बात नहीं मानी उसने चादी कर ली मैंने सोचा शादी के बाद ठीक हो जाएगी लेकिन ठीक होगी कैसे उसे बिगाडने वाला तो मौझुद था राजेश मालूम है दो दिन पहले दोनों कलकत्ता गए थे कलकत्ता वो तो दिल्ली गए थे अरे कहीं भी गई हो गए तो थे उससे क्या फरक पड़ता है और वापस भी आ गए है आज दुपेर की प्लेन से मैंने अपने आखों से देखा है दोनों को लेकिन अब कहा है वो बोलो बोलो राजेश तो अपने काम से गए है तुम से तो यही कहब औगा सच्ची बात थोड़ी बताएगा तुम हो जूटे बेहिमान इल्जाम लगा रहे हो मेरे पती पर अखिर हो ना हिंदूस्तानी अउरत तुम क्या कर रहा हमेरे बेट्रूम में। ठेरो में दिखाता हूँ देखो दूसरा सबूत, अपको यकीन आएगा क्या सबूत? क्या है? फोटो फोटो हो, तुमारे वफादार पती का फोटो हो रिता के सार कहां से लाएं। आता कहां से तुम्हारे बेडरूम में था तुम्हारे डेसिंग टेबल पे शरम गले में हाथ डालके खड़ा है अपने पत्नी के सीने पे मूंग डल रहा है यह जूट है यह राजश काओ मेरा फोटो है तुमने देखा किसीने बोला बोलो बोलो करें लिसको देंगा लेघी फिर से क्लाबट ने ले और ले ऐखाला उवडिए दो देगी कुरा करवा दूंगा अंदर करवान दोंगा नानल तुम मेरे दर से कोई चीज नेनinsky गीं ले जा सकती दो मुझा है लेकिन यह तुम्हारी नहीं है मेरी है मैं यह ले जाओंगा जरूर ले जाओंगा कम से कम तुम्हारे पती की शराफत का पोल जो खुल जाएगा लेकिन की दोनों ही की रंग्या रंग्य हुए है राजो श्रीटा के साथ बाहरेश कर रहा है और पत्ती घर के अंदर बेरी गुट जाओ मिश्टर जाओ अच्छा मौका है ए बुटे क्या बगता है एडियेट कहीं का बस बस सब पता है पता है जा अंदर जाओंगा टाइम ज अब भावी तुम रो रही हो बात क्या है आखिर हुआ कि उस बुड़े की बात से परिशान हो रही हो क्या अब बहुत क्या बताऊं कि क्या कह रहा था वह कह रहा था राजेश और रिटा एक दूस्र से प्याव करते हैं उनका अपस में कोई कहरा संबंद है लेकिन तुमें तो राजेश पर भरोसा है ना भावी है तो लेकिन वो ड्रेसिंग टेबल पर रख्योई तस्वीर दिखा कर कह रहा था वो रिटा और राजेश की है कहा है मुझे दिखाओ वो बुड़ा साथ ले गया और पुलिस में जाने की धंग की दे गया पॉलिस में फिर तो हो सकता है बुड़े की बात में कुछ सचाई हो राजेश पर कोई इंजाम आ जाए बात बढ़ जाएगी भावी मेरी मानों इससे पहले हम ही सब कुछ पुलिस को बता देते हैं ठीक है कि तुम कहते हो तो फोन कर लेते हैं अरे अरे भावी आप क्यों तकलिफ कर रही है मैं कर देता हूं क्या नंबर है हाँ देख लिया टू वान टू वान थ्री सिक्स वन सेगन हाँ को भाव प्लिस टेशन प्लिस टेशन ड़ी को देखिए मैं मरीं ड्राइव शनी बिल्डिंग ग्राउंड फ्लोर मिस्टर राजेश के घर से बोल रहा हूं हां जी बात यह है कि अभी-अभी एक बुड़्धा आया था उसने मेरी भावी को गालियां दी डराया धमकाया और साथ-साथ एक चांडी का किम्ती फोटो फ्रेम भी ले गया है हां कि सर्जी राजेश घर बे नहीं है चाहीं मेरी भावी देख नहीं सकती वह अंधी है हां पॉलिस टेशन नहीं आ सकती आप मेरी और से नोट कर लीजिए ना आप मेरा नाम रवी है आप आ रहे हैं ना फैंक यू-थैंक यू-इंस्पेक्टर जी में यह थे रहतां फैंक इंस्पेक्टर साब इधर ही आ रहे हैं आप तो डरने की कोई बात नहीं है ना बहुत अच्छा हुआ रभी भाया जो तुम वक्त पर आ गए लेकिन तुम अचाना कहा कैसे गया क्या बताऊं भावी भगवान जो करता है अच्छा ही करता है मैं अपना यह पैकर भूल गया था रास्तनियाद आ गया और तुम्हारी मदद का भाना बना वर्नम में पैकर भूलता ही क्यों अब भावी भावी अच्छाने पर मैं तुम्हें अकेला छोड़कर थोड़े ही जाओंगा रभी भाया नाच्छाने मैं तुम्हारा यह एहसान कैसे उतारूंगी क्या बात करती हो भावी एहसान कैसा यह तु मेरा फर्ज है आखिर मैं राजेश का दोस्त हूँ आप थेरो भावी मैं देखता हूँ कौन है मिश्टर आजेश जी नहीं मुझे रवी कहते हैं आपको क्या चाहिए अच्छा तो वो आपके ही डैडी थे जो मेरे पति को गालिया दे गए हैं उन पर जुटे इल्जाम लगा गए हैं यूसी यूसी उन्होंने जो कहा था वो ठीक है मैडम पागल तो मैं हूँ तो यहां क्यों आए हैं पागल खाने जाए लगता है वहीं चाहना पड़ेगा क्यूंकि मैंने अपने डैडी की बात नहीं मानी और रिटा से शाधी कर ली इन बातों से मुझे क्या मतलब जी आप अपको नहीं है आपके हजबंड को वो दोलों फ्रेंड है I mean बॉइफ्रेंड गर्फ्रेंड उनके रिलेशन में थवड़ी गड़बड थी बड़े बेशर्म है आप एक शरीफ आदमी के बारे में उसकी पत्नी के सामने गंडी बाते करते हैं शरम नहीं आते है आपको हाह शरब ने तो करम खोड़े है और साथ में तक्दीर भी मुझे क्या मालूम था ऐसा होगा यू सी रिटा स्मगलर थी I mean स्मगलर के साथ काम करती थी आजिश के बारे में I don't know मैंने रिटा को बहुत समझाया लेकिन नहीं मानी आखेर वही हुआ क्या हुआ आप कहना क्या चाओते हैं यू सी रिटा दो दिन पहले दिल्ली गई थी आज वापस आई है राजिश के साथ सुना है वहाँ उसने नेकलेश चुराया है 20-25 लाग का और वो नेकलेश रिटा ने राजिश को दिया है तो आपका क्या मतलब है कि नेकलेश इस घर में है आई मिन हो सकता है ना नहीं मैं तो राजिश से कहने आया हूँ कि अगर निकलेश इसके पास हो तो पुलिस को दे दो वरना बुरी तरह फश जाएगा क्योंकि रिटा का मर्डर हो चक्ता है रिटा का मर्डर किस ने किया इसी यह तो नहीं मालूम लेकिन इलजाम राजिश पर आ रहा है मेरे डड़ी को तो यकिन है कि राजिश ने निकलेश हलब करने के लिए रिटा को माल डाला हाँ नहीं यह जूट है ऐसा नहीं हो सकते लेकिन लेकिन ऐसा हुआ है मैं क्या करूँ सब सबूत राजिश के खिलाफ हैं मुझे पुलिस ने बुला है स्टेट्मेंट देने के लिए मगर मैं नहीं चाहता कि बेकसुर राजिश मर्डर केस में फश जाए आई मिन आई मिन फांसी पे चड़ जाए यूसी यूसी आया इसलिए हूँ कि सारा जगडा मैकलेस का है अगर गलती से वो इस घर में आ गया हो तो आप मुझे दे दिजिए मैं वो पुलिस को देकर राजिश की पोजिशन क्लियर कर दूंगा भाबी फोन ठीक है मैं ही ले ले लिख आए हलो हम इंस्पेक्टर साब कोलावा पुलिस टेशन से हाँ जी मैंने ही किया आए नहीं आप क्या कहा कम्प्लेंट लिख वाई है मिस्टर फर्णांडिस ने और राजेश और रिटा का फोटो भी दिखाया क्या कह रहे हैं आप इंस्पेक्टर साब अरे राजेश एक शरीफ आदमी है क्या घर की तवाशी रेंगे आप क्यों नेकलेस नहीं नहीं इंस्पेक्टर साब यहां कोई ऐसा नेकलेस नहीं है वारंट ठीक है आप वारंट लेकर आईए आम यहें नहीं राजेस देर से आएगा आच्छ बहुत अच्छ अजीब चक्कर है इसी कोई चक्कर अभी तो नहीं है लेकिन हो जाएगा नेकलेस अगर इस घर में मिल गया तो पहाना नेकलेस इस घर में नहीं है आल राइट आल राइट आप जानिये समझाना मेरा काम था मैंने समझा दि नाव यूसी मैं तो जा रहा हूँ पुलिस में स्टेटमेंट देने की लिए हाँ और मैं कर भी क्या सकता हूँ पुलिस ने बुलाया है तो स्टेटमेंट देना ही पड़ेगा तुने समझाने की कोशिश तो मैंने की आगे तुम जानो तुम्हारा काम जाने तो मैं जाओं तोने से क्या होगा भाबी जी भाईया मुझे कुछ समझ में निया है कि यह सुब क्या हो रहा सीधी सी बात है रीटा ने नेकलेस चुराया बीस लाग का राजेश उसके साथ था रीटा का हो गया मुल्डर इल्जाम किस पर आया राजेश पर ना भाबी मेरा मतलब यह निया कि राजेश ने जान भूज कर किया होगा मगर दोखा भी तो खा सकता है यह कैसे मुमकिन है मुमकिन हो रीटा खत्रे में फच गई हो और उसने अपनी जान बचाने के लिए वह नेकलेस राजेश को दे दिया हो और राजेश उसे घर पर लेए हो देखो भाबी चुपाने से मुश्किल और बढ़ जाएगी अगर त बता है तो नेकलेस पोलिश को दे देते हैं तो राजेश पर इल्जाम नहीं आएगा मुझे मुझे कुछ नहीं पता मुझे सिर्फ इतना मालूम है कि राजेश ऐसा नहीं कर सकता भाईया तुम यहीं ठेरो मैं डाड़ी को पोल्ड करती हूं यह क्या कर रही हो भाबी उन्हें भी बताओगी कि रीटा और राजेश के गलत संबन्द थे उनके दमाद ने उनकी बेटी को किस तरह दोखा दिया है यह सुनकर तुमारे डैडी को दुग नहीं होगा देखो भाबी ऐसी गलती भूलकर मत करना बात बढ़ाने की बजाए ह हम दोनों मिलकर हल करने तो अच्छा है लेकिन कैसे नेकलेस देखें मैं तुमको कैसे यकिन दिलाओ रवी भीया मुझे यकीन दिलाने से क्या फाइदा यकीन तो पुलिस को आना चाहिए घर की तलाशी होगी और अगर नेकलेस मिल गया तो तुम लोग बहुत बड़ी मुस नेकलेस के बारे भी जोनोंने दिल्ली में देखा था वो कह रहे थे कि वो इसका मतलब साफ है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गडबर जरूर है देखो भावी इंसान की नियत बदलते देर नहीं लगती हो सकता है कि राजेश खुद नादानी कर बैठा हो मेरी तो किस समझ मेने यार है कि मैं क्या करूँ मेरा ख्याल है कि पुलीस की आने से पहले हम खुदी घर की तलाशे ले ले नेकलेस होगा तो मिल जाएगा छोटा सा घर है ठीक है तुम कहते हो तो देख लेते हैं कि अरे क्या मेरा कहां गया है कि राजेश तो यहीं छोड़ गया था है कि शाक फिर ले गया हुआ कि कहां होगा नेकलेस है कि कि इतनी डिरावनी आखे है कि यह सुप्रेस बचा है इसे देख लेते हैं कि रवी भाया देखना क्या है कि अगर हो तो इसे जला दो कि सुने तुम्हें अगर इस घर में रिटा के कोई चीज नुज़र आए तो उसे खत में कर दो ताकि पुलिस को कोई सबूत न मिले भावी यह खत रिटा के नहीं तुम्हार है देखा आजुश मैं भी दूसरों की बातों में आकर तुम पर शुक कर बैठी यह मैंने ठीक नहीं कि का थे खैंसे पूसरों है मिझन लुटजों यह दोफ्रों है कि वह खिरकी के पास क्या कर रहे हैं यह जाबी है तुमने गाड़ी की आवाज नहीं सुनी गाड़ी की आवाज में आपकल नहीं हाट ऐसिकान रिकिंसितश बीर में तों मिंझे तो कोई आवाज तुमने कहां से सुन दी भाबी तुम तो ऐसे कह रही है जैसे कि मैं जूट कह रहा हूं पता नहीं लेकिन मुझे तो शकनी कर रही नहीं भावी मुझे तो इस बुड़ उसके बैटो पर शक हो रहा है दोनों की आवाज बिल्कुल एक जैसी है वा भावी वा अच्छा शक्किया तुमने अरे बाप बेटों की एक जैसी आवाज नहीं होगी तो क्या मेरी और तुमारी होगी फिर भावी मैंने अपने आँखों से देखा है दोनों अलग लग थे एक बुड़ा बाप और एक जव तो नहीं होगा दोनों की जुतों की आवास बेक लोग जैसे थे नहीं बावी नहीं तुमाइज परशाद ज्दा हो गई हो ना इसलिक कोई बात तुमाई समझ में नहीं आ रही है अब को अब कॉन आया है देखता देखता हूँ कि है हेलो इंस्पेक्टर आईये प्लीज आईये प्लीज आईये बहुत देर कर दिया आपने हैसी भावी काफी परशान हो चुकी है क्या बात है बताईये भावी इंस्पेक्टर सहाब शाम को यहां एक बुढ़ा आया था हैसी और वो यहां से फोटो फ्रेम ले गया जो राजेश और रिटा का है जी वो गुढ़ा और उसका बेटा दोनों पुलिस स्टेशन में बैठे हैं राजेश के खिलाप उन्होंने कंप्लेंड दिखवाई मालू में राजेश ने रिटा का मर्डर कर दिया है यह जूट है जूट और सच का फैसला आदालत करेगी पुलिस ने राजेश के खिलाप वारंट जरी किया है और मैं उसे गिरफतार करने आया हूँ बताए इस वक्तों कहा हैं इंस्पेक्टर माना की कानून आपके हाथ में है मगण इस तरह मजबूर औरत को ढहराना दंकाना अच्छी बात नहीं आप कोन होते हैं बीच में बोलने वाले क्या नाम था आपका रवी मिश्टर रवी क्या आप इनके वखिल है शायद ठीक है होंगे आपको जो कुछ भी बोलना है आदालत में बोलिए अच्छा मिसिस राजेश बताईए वो कहा है वो वो अपने किसी काम से बाहर गया है देर से आएंगे इस घर की तलाशी किसने लिए जी यकीनन नेकलेस धूंडा गया है मिला जी नहीं इसका मतलब है आपको नेकलेस के बारे में मालूम है फि मैं सच कहते हूं मुझे कुछ नहीं मालूम कुछ नहीं मालूम मिसेस राजेश आप हमें धोका नहीं दे सकती वैसे भी एक अच्छा शेरी होने के नाते कानून की मदद करना आपका फर्ज है आपने अगर हमें नेकलेस दे दिया तो आपके पती मर्डर किससे बच सकते हैं इसलिए अकल से काम दीजिए वो नेकलेस छुपाने के बजाए हमारे हवाले कर दीजिए अब मैं जाता हूं नेकलेस मिलते ही इनके हाथों हमारे पास भिजवा दीजिए क्या नाम बताया था अपने मिश्टर रवी नेकलेस मिलते ही सिद्धे मेरे पास पुलिस टेशन चले आ रहा है अजिए पुलिस टेशन चले आए बसके कहांचा एगाओ अजिए क्या सोच रही हो भावी बड़ बहुत कम है नेकलेस ढूंड़ो जल्दी ढूंड़ो लगता है नेकलेस की ज़रुवत पुलीस से ज़्यादा तुम्हें है क्या यह यह तुम क्या कह रही हो भावी मैं ठीक कह रही है मेरी बात का सच सच जवाब दो हाँ जल्दी पूछो इंस्पेक्टर की जूते रबड के थे या तुमने इशारा करके उन्हें उतारने के लिए कह दिया था भावी तुम भी पुझे उनका साथी समझ रही हो मैं को गुंड़ा या बदमाश थोड़े ही हो तुम्हें गुंड़े हो ना बदमाश यह मैं अच्छी तरह जानती है तुम इस सिग्रेट तो नहीं पीटे नहीं तो इस घर में तीन बार दिया सलाई जलाई द दूसरी बार तुमने जलाई बुड़ा अपना लड़का बन कर आया तुसरी बार भिर तुमने जलाई बुड़ा इंस्पेक्टर बन कर आया क्योंकि मैं तुम्हें जूतों की एक सी आवास के बार में पहले ही पूच चुकी तुमने इशारा करके इंस्पेक्टर से जूते मेरे कान ही मेरी आखे हैं जरा सी आहट मेरे कानों में शोर बनकर गुंचती है इसका मतलब है कि तुम हमारे बारे में सब कुछ जान चुकी हो अब नेकलेस चुप चाप मेरे हवाले करते हैं अगर मुझे नेकलेस मिल भी जाए तो मैं आपको वापस नहीं करूंगी क्यों क्या मतलब क्योंकि नेकलेस की वज़े से तुम्हारी जान जा सकती है वो बुढ़ाई शायद तुम्हें माल डाले ताकि उसे हिस्ताना देना पड़े इससे पहले कि मैं तुम्हारी जान ले तुम्हें उसे इस सब कुछ ना कहती है मैं इंसान की आवाज से उसकी दिल को पहचान लेती हूं रवी भाईया मुझे विश्वास है तुम ऐसा कभी नहीं करोगे भावी रवी तो सारी दुनिया का अंधेरा दूर करता है लेकिन तुम के से रवी हो भाईया जो रवी होक अंधेरे में भटक रहे हो इस अंधेरे से निकल जो बस बावी बस मैं आके होते हुए आस तक अंधा था जिंदीकी का सही रास्ता नहीं देख पाया रवी लेकिन आज तुम्हें मुझे सही रास्ता दिखा दिया उठो बैल्या मर्द की आउखों में आसु अच्छी नहीं मुझे अशीर वर्दो भवी मैं तुम्हारे किसी काम आ सको तुम मेरी चिंता मत करो तुम यहां से चले जाओ लेकिन हुश्या रहना सुना है ऐसे लोग आसानी के साथ अपने जाल से निकलने नहीं देते बल्कि जान के दुश्मन बन जाते हैं जल्दी चले जाओ ज तुम मेंसे जाओ जाओ कौन है यह रभी परिया कौन है यह रभी परिया परिया बोलो तुम बोई ते क्यों नहीं बोलो कौन है यह क्या हो रहे है ने घर में यह बोलो थो ऊहरा है यह रहां सती हुद्वा यह रसे हुद्वाय बोलो तुम हो नहीं है तानय हो जब किं तानया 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 प्लीज हो जाए Liang इब लिए दो यी हो क्या सुनाई नहीं देता тебя तानया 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 इदर आप इदर आप तानया तानया अचारो हो अज ये तुम्हारा कहना नहीं मालेगा Tania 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 Tania, not Tania No Tania Tania Tania, please Tania Tania, where? तानिय कं बानिया तानिया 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 तानि इसे मत मारो, इसे क्या भी गड़ा है तुम्हारा, मत मारो तानिया को, तानिया मुझे ज्यादा बोलना पसंद नहीं तानिया बादब, बामुलाईजा, होशियार जुबान नहीं खोलना, वरना जहाँ पना सिकंदर आजम की सवारी आ चुकी है अरे, क्या ड्रामा हो रहा है तानिया, आई तु आके खुश किसमत है प्यारे लेकिन खेर, अब अपुनने भी सोच लिये अगला जनम होगा ना भाबी या तो बनूँगा हीरो, या फिर कुट्ता पता नहीं भाबी आज पिच्चर में दिल ही नहीं लगा और वेसे भी मुझे दनीन बहुत आ रही है कहो तो यहीं सोजाओ, हाँ भाबी कहो ना भाबी, क्या हुआ अरे क्या बात है भाबी आज तुमने मौनवरत रखा है मेरा मतलब है खामोशी का रोजा हाँ चलो अच्छ है भाबी बोलोगी तो जट से कोई काम बोलोगी सिकंदर ये कर ले, वो कर ले लेकिन भाबी, जहापना इस वक्त सोने के मुड में है काम के नहीं, मुड नहीं ओफो, अजहर का मुल्टा हो रहा है भाबी, चलता हूँ, सुबे जल्दी आऊंगा गुलनाइट वभाबी, यूड भाबी इसका आए प्रस हचेपन की थाहाँ आए आई को भाबबाश्रोशलोसreiben बैदी कैसी हो अच्छी बैदी राजिश कर पर है नहीं है नहीं है यह क्या लगाया है हेलो बिटी हेलो हेलो फोन भी कट कर दिया रहने बीदो यह कोई वक्त है फोन करने का कर खार क्रूंगो शाबाश, वाकही तुम बहुत समझदार हो शाबाश, वाकही बहुत समारा हो हलो है कौन गलत समझी ना तुम हमें नहीं देख सकती है बर हम तुम्हें देख सकते हैं अल देख सकते हैं वो सकता है कि राजिश को है कि राजिश की दिना तानी कर बैठाओं प्रिटा का मड़ा पुचका मड़ा ने राजिस को दिया। सुनो जया, कैमरे के पास एसेट की बॉटन पढ़े, वहाँ से हटा दे दी, कानिया पे ही इत उदर गिरा न दे, आखों में पढ़ गया, तो उस देर के लिए अंधा कर देगा। पहले तो या नहीं था राजिश सिकंदर लेकी गया होगा मगर यह इतना भारी क्यों हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुँआ afect deeply that चजआ हुआ अगे दो कर दो कर दो कर दो हुआ हुआ queen कåई कर दो अ कर दो घड़ प्रॉड़ प्रॉड़ ऀरकांटे, में प्रॉड़ प्रॉड़ करेता हैं यह प्टारी पार्यूभा अजाओ जब हुएते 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 हैं गिजाओे। कि इस धर के दिये तो मैं बुझाने आया थे लेकिन यहां तो कुंदन पहचान ली मेरी आवाज के तुम भी उन गुंडे बदमाशों के साथी हो साथी मेरा दर्जा क्यों घटा रही हो जया मैं उनका साथी नहीं मैं उनका बॉस हो बॉस मुझे तुम धोखा नहीं दे सकती अब चुप चाप वो नेकलिस मेरे हवाले कर दो नेकलिस? कैसा नेकलिस? यहां कोई नेकलिस वेकलिस नहीं है है? इसी घर में है और वो तुम्हें देना ही पड़ेगा कुंदन, तुम अपना वक्त जाया कर रहे हो यह तो तुम्हें आने वाला वक्त ही बताएगा कि मैंने इस वक्त का किस कदर फाइदा उठाया है यह तुम क्या कर रहे हो? मिक्ति का तेल इदर उधर चड़क रहा हूं कुंदन अंधेरे में तुम्हारी सूरत नजर नहीं आ रहे है उजाले में देखूंगा अब तुम जूट किसलिए बोल रही है? मैं जूट नहीं बोलती है वह तो मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूं जया वो नेक्लेस मुझे दे दो मैंने कहाना मेरे पास नहीं है अच्छा जोकस तुम्हारे घर में है वही दे दो न कमीने कुद्टे तुम्हारी ये जुरत ची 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 इतने बड़े बाप की बेटी और गालियों पर उतर आई तुम भी तो कमीने बद पर उतर आया हो कमीनों का तो बाप दूने तुम सोद्टे के साथ क्या कर रहे हो वही जो बाद में तुम्हारे साथ करेंगा तो तुम्हारे साथ क्यों ज़ला रहे हो ये तुम्हें प्रेजटा रहा है मैं किस तरह तर्पा तर्पा कर बेरहमी से सासे छीनता हूँ तुम्हारे हाथ क्या आएगा ऐसी जल्दी कहाँ आराम से लटाएंगा जयाँ आज की रात का मैंने बहुत बेस अज़िस अंतिजार किया और आज की रात बहुत दिनों के बाद आगी आज की रात अपनी है यह घर अपना है और तुम तुम भी अपनी है मैं कहते हूँ मैं कहते हूँ निकल जो यहां सकुंदन एक बार निकल कर आज तक पस्ता रहा हूँ तुमने मुझे ठुकरा दिया शादी से इंकार कर दिया तुम्हारी एक ना ने मुझे इंसान से हवान बना दिया सिर्फ तुम्हारी वज़े से मुझे गैर कानूनी काम करने पड़े मैं शैतान बन गया हूँ जया शैतान आज तुम्हारा ही बना हुए ये शैतान तुम्हें माफ कैसे कर सकता है और अब मेरा नेकलिस भी ले उड़ा आज मैं सबसे बदला लेने वाला हूं जया आज के बाद राजेश और तुम्हारे माँ बात सर उठाके नहीं चल सकेंगे और दुनिया तुम्हें एक की नहीं दो की पत्नी कहेगी कहां तक भागोगी जया मर गया साला आज मेरे जो भी आड़े आएगा उसका यहीं अन्जाम होगा मैंने अभी तो इससा कुछ नहीं किया जिसकी वज़े से तुम्हें रोना आ रहा हाँ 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 रोलो जी भर के रोलो तुम्हें रो रो के ठक जाओगी और मैं आसानी से अपनी मन मानी करेंगा हाँ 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 पक्रो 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 जया पक्रो ना ठक होगा जया डरो मा नहीं ना जया मत रोओ ये लो पूंच लो आसे लो फक्ड़ो जया फक्ड़ो फक्ड़ो जया फक्ड़ो जया रो चुकी कुंदर तुम कहां खड़े हो तुहारे सामने जया रुख जान दी नागें मेरी आखे मेरी आखे मेरी आखे तुम्हें जंदा नहीं चोड़ूँगा मेरी आखे अब दौनों बराबर हैं लेकिन मेरी आखे अंधेरे की आधी है और तुम्हारी आखों को अंधेरे का अधी होने में देव लगेगी समझें निगल या है से मैं तरी जान ले लुआ यह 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 तेल मुझे क्यों चड़क रही हो जल्दी क्या है आराम से बतानोंगी दाथ अपने हैं घर अपना है और तुम अपने हैं अंधे नाग तुम्हें अपने जैसा बना दिया है किदर हो तुम अब तुम हो गये थे जो मुझे अंधी और मजबूर समझते थे अब बस करो यह खेल बस तुम भी तो बहुत खेले हो मुझे अब मेरी बारी है और ले अब जैया मुझे यह मैं जोड़ तो अब पीश्य करें रहा है यह जिएसलाई कि उछलाई ? नीज़ाई मुझे कुछ नजर निआ रहा हैं कुछ ने लिए मैं और हम अंधेर इसे डर लग रहा है तो क्या फिर अपनी चीता जला के उजला करेगा को सबस्क्राइब कर दिया तुम उस्टे जलाद होगी मैं अपने घर को तो आग नहीं लगाऊंगी फेकता है यह मैं यह जो अब मेरे घर की चाभियां भी इस तरह प्षेक दे वरना जलाद दूगी पागलपन मत कर मैं देता हूं जल्दी अब तुम जनदो रहात तुम जीती मुझे जनदो अब तो तुपुलिस की गाणी में ही जाएका वो चड़ी उठा उठावो चड़ी कौनसी चड़ी जो तेरे पहणों के पास पड़ी है जल्दी कर जल्दी तो कर रहा हूं मैं लग ढली अब क्या करूं कहा हूं तो अपनी जिसमें भेजा नहीं भूस आवर आए अगे मत बढ़े अब वहीं खड़े रहेकर फर्ष पर छड़ी मारता रहे हुआ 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 है यह आवाज इसी तरह आती रहनी चाहिए और ज़रासी भी होश्यारी की तो याद रखना मेरे पास माचीस है हाँ हाँ आती रहेगी आती रहेगी मेरी मा जया तुम्हारी चाह हो मैं खुद को बड़े बड़ों का बाप समस्ता था और तुम और तुम तो मेरी मा निकली मा जया तुम्हें अंदा समझने वाला खुद अंदा है तुम बहुत होश्यार हो तुम बहुत होश्यार हो और हर ह आदमी कभी ना कभी कहीं ना कहीं बूल कर देता है चया और तुमने भी एक भूल की है देखो फ्रीज की बत्ती तोड़ना भूल गई से कंदिर्स नेट ने थला से कंदरस्ट ने कर दूला से कंदरस्ट ने से कंदर से कंदर常 upset कोई नहीं आएगा जयक कोई नहीं आएगा कि मैं जानता हूं राजेश दिल्ली की गाड़ी से आ रहा है मैंने उसकी गाड़ी का काटा बदलवा दिया था अब वो मेरे कबजे में है मेरी मर्जी के खिलाफ वो इस घर में आहीं नहीं सकता तुमने राजश को तो कुछ नहीं किया अभी तक तक कुछ नहीं किया मैं हार गए कुंदल अब मुझे में कुछ कहने की ताकत नहीं रही यहीं प्यार से कहो मैं हार गए कुंदल प्यार और आंसों का कोई रिष्टा नहीं पोच डालो यह और कुछ मुस्कुरा कि कहो कि कुंदल मैं हार गए हूं कहो ना कहो मैं हार गए कुंदल तुम जीए के तुम देख लेस ले सकते हो तो मैं तीक लूँगा नहीं कुंदल अभी अभी तुम्हें मुझे मा कहा था अपने आपको कमीना भी तो कहा था कर दोड़ अभा हुट। कर दो कि कुंदल झाज हुट। हुआ है अब है अब है है अब है मिस्टर राजेश मैं आपके घर से आ रहा हूं आपकी मेसिक से पता चला कि आप आखिरी देंस से आने वाले हो लिटा दम तोड़ रही है दो तिन बार तो आपका नाम बड़ बड़ा चुकी है आप चलकर उसे देख लिजिए प्लीज ताकि आपको देखकर उसका दम आसानी से निकल सके प्लीज चलो सिकंदर जाओं जाओंगो रहाओंगो लुपुँश का ईभंगो जुब्स से रहन उस niż प्लीजच़ छराद़ा उसे माद्नों चलुब्सुश एवउ़दू उनोजो ऑट यो up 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 अँपन को अजब हो. अँपन को अँपन को अढ दोते हैं. अर अंट हो. अर्णायाए अजब दें है. आइ टीमट्वीलियों. अर्णायाए फॉड़. अर्णाया भी डगोंड भी टीम चुब है. कर दो खब इसे जाइ चाजने पुछब यूगर बखुब यूज़ कि अवड़ार विदा इा अवरे है कि अवरे घे आमना सा हौपरे इसाले है वुब युब कर दो कर दो हो ग üzer प्लाए प्लाए पया प्लाए यह हुँँँ वुणु वुःटर श 노 कर दो हुँँँ वुई मन था हल हुँ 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 बीटर के हाम राख हुँ जलो जल्दी करो हरी अप जया दर्वाजा खुलो जया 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 जय जया, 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 मैं यहाँ हूँ, मेरे पास हाँ मैं यहाँ हूँ, जया, उठो जया, अब रोना किस बात कर जया, तुम तो विजयता होँ? हाँ जया इंस्पेक्टर साहब मुझे आपकी जीप से भागना पड़ा दरहसल सुभए से मुझे इस गड़बड का अंदेशा था इंस्पेक्टर साहब जब तक आप मेरी बात का यकीन करते तब तक मेरी पत्नी की जान भी जा सकती थी उस नेकलेस की वज़े से जो तुम मुझे प्रेजेंट करने वाले थे अब वो नेकलेस में तुम्हें प्रेजेंट करो नेकलेस कहां है वो नेकलेस वो राजश की कैमरे में था जिसका पता राजश को भी नहीं था मैंने उसे छुपा कर उस गारी में रंग दिया ये बदमाश दिल्ली से नेकले चुरा कर फरार हो गए थे मिस्टर राजेश इन मुल्जिमों की जिन्दा या मुर्दा गिरफतारी पर सरकार की ओर से इनाम रखा गया है श्रीमती राजेश मैं आपको अपनी और सरकार की तरफ से बदाही देता हूँ आज अपने भारते नारी का सर उचा कर दिया राजेश चाहे तुम लाख हिंकार करो लेकिन मैं अपनी बेटी को इससे बढ़िया नेकलेस प्रजेंट करूँगा देशो चाहे प्राजेश जया है कर दो अपने से बद़्ाँ अपने और स्थो बाच चैने मैं आपके लेकिन फमार्वेश प्रफेंटी कर दो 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 झाल झाल झाल